Books That Speak में आप सभी का स्वागत है उमा अपना नाश्ता कभी नहीं खाती उल्टे वो बज उससे खिलवाड करती रहती है क्या अपने नाश्ते के साथ उसकी इस चुहल को रोका जा सकता है देखते है इस कहानी में उमा और उपमा ओरिजिनल स्टोरी उमा वर्सस उपमा बाई प्रथम बुक्स ये कहानी लिखी है मीरा गणपती, चत्रांकन रेनुका राजीव, हिंदी में अनुवाद मनोहर नोतानी कहानी का वाचन असावरी दोशी ये कहानी Books That Speak चैनल पर अंग्रेजी में भी उपलब्त है अगर आप एक लड़की को डोसे में अपनी नाक सुड़कते हुए देखे, तो आश्चर्यन कीजिएगा वो लड़की उमा है उसे हर कोई बहुत बहुत अच्छी लड़की मानता है लेकिन बहुत अच्छी लड़की होने के बावजूद उसे एक गंदी आदत है उसे अपने नाश्टे के साथ चुहल करने में बड़ा मजा आता है यानि की खिलवाड करने में जो ही अम्मा की पीट उसकी ओर होती है उमा अपना नाश्टा जपट उसे अपने बचकाना तरीकों से खतम कर देती है बस उसके शरारती तरीकों के चलते डोसा रुमाल बन जाता है वो उसे बड़िया तरीके से मोड माड कर एक कुरकुरा त्रिभूच बना देती है और फिर उसे एक पिन की मदद से अपनी वर्दी पर टाक देती है नाश्ते में जब वड़े होते हैं तो वो उन्हें अपनी उंगलियों में अंगुठियों की तरह पहन इस कदर इठलाती है मानो वो कोई महरानी हो जिसने बेश किमती जवाहरात पहन रखे हो वावा वावा बोंडे उसे बहुत भाते तो नहीं सो वो उन्हें अपने मूँ के गलियारों में ठूस इस तरह से जताती है मानो उसके गाल चौथी ब कक्षा की उस मुटली के जैसे लड़ू गाल हो बॉय अम्मो गाल में वड़े जो है ना इसलिए उमा की अम्मा एक उमदा रसोईया है और उनकी इडलियां उनकी कॉलोनी भर में प्रसिद है लेकिन उमा जो है अपनी अम्मा की रसोई की जरा भी परवा नहीं करती उल्टे वो तो अपनी जेबो में वे प्रसिद नरम नरम इडलियां ठूस ठूस भर देती है और फिर स्कूल बस में उन्हें तकीय की तरह इस्तमाल करती है उत्तपम टोपी बन जाते है और पोंगल जो है मली गई बिल्ली के पेट में जाता है कोई भी चीज उमा को अपना नाश्ता ना खाने से रोक नहीं सकती लेकिन आज उसके सामने एक जरा से मुश्किल है अम्मा ने आज नरम नरम गुलगुला रवा उपमा बना कर उसकी पसंदिदा प्लेट में परोसा है अब दिक्कत ये है कि उमा इस उपमे का करे तो करे क्या वो इसे अपनी वर्दी पर टांक नहीं सकती वो वहाँ टिकेगा ही नहीं वो उसे अंगुठी की तरह पहन नहीं सकती वो रुकेगा ही नहीं वो उसे अपनी गालों की गलियारों में भर नहीं सकती वहाँ वो पिघल जाएगा वो उसे तकिय की तरह इस्तमाल नहीं कर सकती पिल-पिला तकिया साबित होगा टोपी की तरह वो उसे पहन नहीं सकती गिर पड़ेगा सिर पर से और वो उसे मली गई बिल्ली को भी खिला नहीं सकती बच्चा बच्चा जानता है कि बिल्लियों को उपमा बिल्कुल भी पसंद नहीं ऐसे में उमा सोच में पड़ जाती है कि आखिर इस उपमा का क्या किया जाए जैसे ही वो अपनी लटों की चुननट बनाते बनाते सोचती और आखे मिचियाती जाती है तैसे ही वो गल्दी से एक चमच उपमा अपने मूँ में डाल देती है ओ, ये भला क्या था? जिसका एक निवाला उसने अभी-भी अपने मूँ में लिया था घी में तर एक नमकीन भुना हुआ काजू वा, और काजू की लालच में उमा एक और निवाला मूँ में लेती है लेकिन अपकी बार उसके चुगे में कुछ रसीला ताजा ताजा माल आता है गाजर वो एक ग्रास और लेती है ये सोच कि देखे अपके क्या आता है मूँ में वी अब ये चुटकु टुकडा भला क्या है तेज तेज तीखा तीखा आहा अद्रक कुटुहली उमा अब ना रुकने की लेकिन उँ आउच अपकी बार उसका निवाला एक हरी मिर्च बनी है और उसका मू है कि धधक रहा है अपने मू के इस ज्वाला को शांत करने के चक्कर में उमा सब का सब उपमा गटक लेती है आग आखिर बुझ ही जाती है और उसकी प्लेट हो जाती है खाली खलास उमा इस बार तुम्हारा नाश्ता कैसे खतम हुआ अमा पूछती है मेरे पेटवे उमा कहती है उमा अब अपने नाश्ते से नहीं खेलती अब वो वाकई एक बहुत बहुत भली लड़की बन गई है हर कोई उससे बहुत खुश है सब उससे खुश है सिर्फ मली गई बिल्ली को छोड़ सो मली गई आपको जहां भी दिखे आप उसे कुछ पोंगल जरूर खिलाईए ठीक है तो आपको दिया हुआ नाश्ता अब खा लेते हो ना उम्मीद करती हूँ खा लेते हो तो और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर जरूर आईएगा YouTube पर और अलग-अलग Podcasting चैनल पर website www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई बाई शुक्रिया